नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने वाले हैं और वह महत्वपूर्ण विषय है रक्षाबंधन। इस बार का जो रक्षाबंधन का पर्व है उसमें बहुत सारे मत मतांतर प्राप्त हो रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं कि 11 तारीख को रक्षाबंधन का पर्व मनाना चाहिए और कुछ लोग कहते हैं कि 12 तारीख को रक्षाबंधन का पर्व मनाना चाहिए। तो रक्षाबंधन हम मनाएं कब? 11 अगस्त को मनाएं अथवा 12 अगस्त को मनाएं? इसका शास्त्रीय प्रमाण क्या है? मतलब हमारे जो भी धर्म ग्रंथ इत्यादि हैं उनमें किस प्रकार की शास्त्रीय विधि बताई गई है रक्षाबंधन मनाने के संदर्भ में। और इसके अतिरिक्त यदि हम देखें तो रक्षाबंधन का जो पर्व होता है वह केवल भाई बहन तक का ही सीमित होता है क्या? मतलब केवल बहनें ही अपने भाइयों की कलाई पर राखी बांधती हैं या कोई अन्य व्यक्ति भी इस रक्षाबंधन पर्व पर अन्य व्यक्तियों को वह राखी बांध सकता है या रक्षा सूत्र बांध सकता है? तो रक्षाबंधन इस बार का जो पड़ रहा है वो मूल रूप से भद्रा में हो रहा है, उस कारण से कुछ लोग ग्यारह को कह रहे हैं और कुछ लोग बारह को कह रहे हैं। तो आखिर में हमें मनाना कब चाहिए, उन सभी विषयों को लेकर के हम शास्त्रीय दृष्टिकोण से इस विषय को मनाने का प्रयास करते हैं कि रक्षाबंधन हमें जो है कब मनाना चाहिए। तो यह भ्रम की स्थिति उत्पन्न क्यों हो रही है, पहले हम उसको देख लेते हैं। 11 अगस्त को अर्थात गुरुवार को भद्रा पूर्णिमा तिथि जो है वह प्रातः साढ़े दस बजे से प्रारंभ हो रही है और अगले दिन मतलब 12 तारीख को सुबह सात बजे तक है। और जब भी पूर्ण पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होती है तो प्रारंभ होते ही भद्रा का स्थान हो जाता है। मतलब जैसे ही पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हुई तो भद्रा प्रारंभ हो जाती है और सर्वदा पूर्णिमा के पूर्वार्ध में ही भद्रा रहती है। तो ऐसा कहा गया है कि भद्रा में कोई सा भी शुभ कर्म नहीं करना चाहिए। शास्त्रीय वचन भी प्रमाण होते हैं कि भद्रायाम द्वेन कर्तव्ये श्रावणी फाल्गुनी तथा, मतलब भद्रा में तो कोई सा भी शुभ काम करना ही नहीं चाहिए, न तो श्रावणी करनी चाहिए और ना ही फाल्गुनी अर्थात होलिका दाह। श्रावणी मतलब रक्षाबंधन। तो पूर्णिमा तिथि में जो यह भद्रा है जो प्रातः साढ़े दस बजे से लेकर के रात्रि आठ पचास तक है, तो उस समय भद्रा रहेगी ग्यारह तारीख को। तो भद्रा काल में रक्षाबंधन कथमपि नहीं करना चाहिए। कुछ लोग इसका परिहार लगा लेते हैं कि भद्रा के पुच्छ में हम रक्षाबंधन कर लें। तो इस संदर्भ में यही मैं कहना चाहूँगा कि शास्त्रीय प्रमाणों में, धर्म सिंधु में या निर्णय सिंधु में या अन्यान्य जो भी निर्णय के ग्रंथ हैं, जो हमारी स्मृतियों के ग्रंथ हैं, धर्म सिंधु इत्यादि, उन सभी के कर्ताओं ने इस बात का कहीं भी उल्लेख नहीं किया हुआ है कि आप पुच्छ में, भद्रा के पुच्छ में कोई सा भी शुभ कर्म करें, क्योंकि धर्म सिंधुकार के ग्रंथ धर्म सिंधु को यदि हम देखते हैं तो उन्होंने स्पष्ट कहा हुआ है कि अस्याम पौर्णमासा, पौर्णमास्याम भद्रा रहितायाम, मतलब भद्रा रहित पूर्णिमा में ही आपको रक्षाबंधन का पर्व मनाना है। और वह पूर्णिमा, उस पूर्णिमा में भी आपको प्रदोष काल में अथवा अपराह्न काल में रक्षाबंधन का कार्य करना चाहिए। तो अपराह्न काल जो हम देखें वह दिन के चतुर्थ प्रहर का काल होता है, तो उस चतुर्थ प्रहर काल में मूल रूप से भद्रा का वास है, तो इसलिए उसमें कथमपि नहीं किया जा सकता। और प्रदोष का जो काल है, जो रात्रि का प्रथम प्रहर का काल होता है, सूर्यास्त से लगभग तीन घंटे का होता है, तो उसमें हमें कर लेना चाहिए। तो रात्रि आठ पचास तक जो भद्रा का स्थान बताया गया है, मतलब भद्रा आठ बज के पचास मिनट तक है, तो उसके पश्चात रात्रि तक जो है हम रक्षाबंधन का काम कर सकते हैं। भद्रा का जो विचार लोग कर रहे हैं कि भद्रा कुछ में करना चाहिए, ऐसा शास्त्रीय प्रमाण कहीं पर भी प्राप्त नहीं होता है, तो इसलिए शास्त्रों की अवहेलना बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। एक होता है सामान्य वचन और एक होता है विशिष्ट वचन। यदि भद्रा, कुछ लोग ऐसा भी कह रहे हैं कि भद्रा पाताल लोक में है इसलिए हमें मना लेना चाहिए, तो हमेशा श्रावण पूर्णिमा के दिन श्रवण नक्षत्र या धनिष्ठा नक्षत्र ही रहेगा, तो हमेशा वह सर्वदा जब भी रक्षाबंधन होगा तो हमेशा पाताल लोक में भद्रा रहेगी ही रहेगी। तो धर्म सिंधुकार इत्यादि उनको भी तो यह ज्ञात अवश्य ही रहा होगा उस समय में कि भद्रा पाताल लोक की भद्रा पाताल लोक वालों को ही कष्टकारी होती है, लेकिन फिर भी उन्होंने उसका उद्धरण नहीं किया, क्योंकि उन्हें यह ज्ञात है कि भद्रा में कोई सा भी शुभ काम नहीं करना चाहिए। परिहार तब लगाया जाता है जब अत्यंत क्लिष्ट अवस्था हो जाए, मतलब उसके बिना काम अब चल ही नहीं सकता है, तो उस स्थिति में परिहार लगाना चाहिए। लेकिन इस प्रकार के पर्वों में तो बिल्कुल भी परिहार का प्रयोग करना ही नहीं चाहिए। यदि मान लीजिए हमारे पास किसी को सर्प काट लिया, उसकी औषधि भी है हमारे पास, तो इसका मतलब यह नहीं हो जाता है कि हम हमेशा सर्प से ही कटवाते चलें, क्योंकि हमारे पास उपाय पहले से मौजूद है। तो उससे भरसक बचना चाहिए और शास्त्रीय प्रमाणों की अवहेलना बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। बारह तारीख को यदि हम देखें तो प्रातः सात बजे तक पूर्णिमा तिथि है, लेकिन वह तीन मुहूर्त से कम है। एक मुहूर्त का जो काल होता है लगभग दो घटी का, मतलब एक घटी बराबर चौबीस मिनट अर्थात अड़तालीस मिनट का लगभग एक मुहूर्त का काल होता है। और तीन मुहूर्त से यदि न्यून है तो पूर्व दिन में ही भद्रा, पूर्व दिन में ही आपको रक्षाबंधन का मनाना चाहिए। यह जो समय है वह देश भेद से थोड़ा सा अंतरित 10-15 मिनट का अंतर जरूर हो सकता है, लेकिन आसन्न ही उसमें रहेगा। ऐसा नहीं है कि यदि साढ़े दस बजे भद्रा प्रारंभ है अमुक स्थान पर तो किसी अन्य स्थानों पर डेढ़ बजे भद्रा प्रारंभ हो, ऐसा नहीं हो सकता। दस पंद्रह मिनट का अंतर जरूर उत्पन्न होता है। तो 12 अगस्त को मतलब शुक्रवार के दिन लगभग सुबह सात बजे तक भद्रा, सात बजे तक पूर्णिमा है। भद्रा रात्रि में ही आठ पचास तक समाप्त हो जा रही ग्यारह तारीख को, और उसके बाद भद्रा नहीं है। तो आठ पचास के बाद आप रात्रि पर्यंत रक्षाबंधन का पर्व मना सकते हैं। उसमें शास्त्रकारों ने आपको छूट दिया हुआ है। शास्त्रकारों ने कोई ऐसा बंधन नहीं किया हुआ है कि रात्रि में भद्रा, रात्रि में रक्षाबंधन नहीं मनाना चाहिए, क्योंकि रात्रि में विवाह इत्यादि जो शुभ कर्म होते हैं वह किए जाते हैं। तो शास्त्रकारों ने कोई ऐसा प्रतिबंधक नहीं लगाया है कि आप रात्रि काल में ना करें। बारह तारीख को सुबह सात बजे तक पूर्णिमा तिथि है। यदि संभव हो सके तो आप कर सकते हैं, लेकिन आज के इस भौतिक युग में प्रातः सात बजे तक जो व्यक्ति अपनी दैनिक दिनचर्या से निवृत्त नहीं हो पाता है तो वह कहाँ तक जो है अति शीघ्र उठ करके यह सब कार्य संपादित कर ले तो मुश्किल लगता है। तो उसी कारण से आचार्यों ने उसका निषेध बताया और ऐसा कहा भी है कि कम से कम तीन मुहूर्त तक तो उसका मान होना ही चाहिए, पूर्णिमा का मान, तो ही वह पौर्णमासी रक्षाबंधन हे, रक्षाबंधन हेतु ग्राह्य होती है। तो रक्षाबंधन ग्यारह को ही मनाना चाहिए। हाँ, कुछ ऐसी संस्थाएँ अवश्य हैं जो बहनें जो हैं अपने भाइयों को राखी प्रेषित करते हैं, चाहे कोई शैक्षणिक संस्थान जो है सामाजिक उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए अनेक स्थानों पर दिन में ही उसका आयोजन करते हैं, तो इस बार शायद वह संभव नहीं हो पाएगा। इस कारण से वह बारह तारीख को करें, बारह तारीख को वह कर सकते हैं, क्योंकि एकादश ग्यारह तारीख को तो भद्रा है तो वह संभव नहीं हो पाएगा। तो ऐसे संस्थानों के लिए बारह तारीख वो अपनी मर्जी से उसको कर सकते हैं, क्योंकि बहनें जो हैं अपने भाइयों की कलाई पर राखी बांधती हैं। जो हमारे देश के नौजवान सैनिक जो है सीमाओं पर डटे हुए उनको भी बहनें जो है राखी बांधती हैं। तो चूँकि यह आयोजन दिन में होता है तो वह इस बार संभव नहीं हो पाएगा, क्योंकि रात्रि में भद्रा समाप्त हो रही है, पूरे दिन भर भद्रा है, तो ऐसे लोग कदाचित बारह तारीख को जो है रक्षाबंधन का पर्व मना सकते हैं। अब हम चर्चा करते हैं कि क्या बहनें ही केवल भाई को राखी बांधती हैं रक्षाबंधन पर, तो ऐसा कोई विशेष प्रमाण उपलब्ध नहीं होता है। जिस किसी को भी रक्षाबंधन बंधवाना अभिप्रेत होता है, मतलब कोई व्यक्ति रक्षाबंधन रक्षा सूत्र बंधा बंधवाना चाहता है तो वह रक्षाबंधन के दिन किसी से भी, किसी अपने अग्रज से या कोई अपने श्रेष्ठ व्यक्ति से या ब्राह्मण से या गुरुजनों से वह रक्षा सूत्र बंधवा सकता है। और रक्षा सूत्र का तात्पर्य यही होता है, और ऐसा बताया भी गया है कि यदि आप रक्षा सूत्र बांधते हैं तो साल भर तक जो भी परेशानियां इत्यादि आती हैं, मतलब कोई विपत्ति है या कोई आपत्ति है या किसी भी प्रकार की शारीरिक, मानसिक इत्यादि जो भी परेशानियां हैं, वह रक्षा सूत्र बांध लेने से, वह एक सिद्ध रक्षा सूत्र होता है। उस रक्षा सूत्र को बांध लेने से वह साल भर तक विपत्तियों से बचा रहता है। जैसा अनंत चतुर्दशी इत्यादि के दिन लोग सूत्र बांधते हैं और भी अनेक बहुत सारे पर्व होते हैं जिसमें रक्षा सूत्र का विधान किया जाता है। तो उसका मतलब यही होता है कि हम हम जो है शारीरिक और मानसिक रूप से रक्षा से घिरे रहें, मतलब हमारे ऊपर एक रक्षा सूत्र का काम करता रहे। तो केवल बहनें ही भाई को राखी बांधे यह आवश्यक नहीं होता है, लेकिन लोक परंपरा में कुछ वर्षों से यह प्रक्रिया चल पड़ी है, गलत प्रक्रिया नहीं है, लेकिन केवल भाई ही, बहनें ही भाई की कलाइयों पर राखी बांधती हैं यह नहीं है। कोई भी व्यक्ति भाई भाई भी बांध सकता है, बहन बहन भी बांध बांध सकती है, पति पत्नी आपस में बांध सकते हैं, माता पिता या बहनें माताएं जो भी हैं वह सब बांध सकते हैं। तो बहनें ही केवल भाइयों की कलाई पर राखी बांधे ऐसा नहीं है, ब्राह्मण भी बांध सकते हैं अपने यजमान को, या कोई भी व्यक्ति जो है उसको बांध सकता है। तो कौन से मंत्र से रक्षा सूत्र बांधना चाहिए, तो उसके लिए शास्त्रों में बताया गया है, येन बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबलः तेन त्वाम अभिबध्नामि रक्षेमाचलमाचल। यदि आप रक्षा सूत्र बांध रहे हैं तो इस मंत्र के द्वारा रक्षा सूत्र बांधे और वह रक्षा सूत्र निश्चित रूप से वर्ष पर्यंत आपको अनेक प्रकार की विपत्तियों से बचाया बचाता रहेगा। कुछ लोग ऐसा भी कह रहे हैं कि भद्रा के पुच्छ में कर लेना चाहिए, लेकिन उसका प्रमाण तो कहीं पर प्राप्त हो ही नहीं रहा है। इसलिए शास्त्रीय प्रमाण केवल यही निर्देशित कर रहे हैं इस बार कि 11 तारीख को ही आपको प्रदोष काल में, जो रात्रि का प्रथम प्रहर माना जाता है, प्रदोष काल में भद्रा समाप्त होने के पश्चात आप रात्रि पर्यंत जो है आप रक्षाबंधन का कार्य कर सकते हैं। यदि आपको यह वीडियो लगा अच्छा लगा हो तो आप इसको शेयर अवश्य कीजिएगा, क्योंकि जो शास्त्रीय पद्धति है वह सभी के पास अवश्य पहुंचनी चाहिए।